So Hello Friends, आप देखरें इसके मोटाल चैनल को और मैं एक बार फिर से आचुका हूँ आपके सामने एक नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ मैं डिटेल रिभीव करने वाला हूँ होंडा साइन बीशिक्स मॉडल का तो इस वीडियो में मैं इसके सारे एक्सपेक्स को कवर करने वाला हूँ जैसे कि इंजन, कलर, सस्पेंशन, ब्रेक से लेके सब कुछ को आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को सुरू करने से पहले, अगर आपने अभी तक हमें Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो हमें अभी के अभी Instagram पर फॉलो कर लें जिसका लिंग नीचे description ने mention किया हूँ है तो फ्रेंज आपसे request कि आप वीडियो को बिने सब की पूरा देखें ताकि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस न हो जाए तो बने रियमार्ज वीडियो के साथ तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले होंडा साइन में मिलने वाले कलर अप्संस की बात करें तो इस बाइक में आपको एक को दिशकर सकते हैं तो आप बात करते हैं इस बाइक के लुक्स की तो यहाँ पर इस मामले में कम्पनी ने इसमें बहुत माइनर से चेंजेस किया है जो की है इसके बॉड़ी ग्रैफिक्स और कलर अप्संस में तो यहाँ पर यहाँ बाइक आपको इसके बेस फॉर मोडल के तरह ही दिखेगी तो अब बात आती है इस बाइक के एंजन की तो इस बाइक में आपको 124 CC का सिंगल सिलेंडर एर कूल 2 वाल्ब प्रोग्राम टूल इंजेक्शन एंजन मिलता है जो 10.5 बेस्पी का पावर देता है 7,500 RPM और 11 NM का टॉर्ग देता है 6,000 RPM जो की आता है 5 स्पीट के गेरबॉक्स के साथ तो आप बात करते हैं इस बाइक के सस्पेंसन सिस्टम की तो इस बाइक के फ्रेंड में आपको टेलिसकॉपिक और इसके रियर में हाइड्रोलिक टाइप सस्पेंसन सिस्टम मिलता है जो की आपको काफी अच्छा कॉमफर्ट परभाइट करने मदद करता है अब टायर्स की बात करें तो इस बाइक के फ्रेंड में आपको 80 by 100, 18 इंच का टूबलेस टायर मिलता है और इसके रियर में भी आपको 80 by 100, 18 इंच का ही टूबलेस टायर देखने को मिलता है तो अब इस बाइक के ब्रेकिंग परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो इस बाइक के फ्रेंड में आपको 240 mm का DC ब्रेक और 130 mm का ड्रम ब्रेक मिल जाता है जो की आपसन में है और इसके रियर में 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है जो की आपको काफी अच्छा ब्रेकिंग परफॉर्मेंस प्रवाइट कर देता है अब इस बाइक में मिलने वाल कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले इस बाइक में आपको सेफटी के लिए कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है जो की आपके ब्रेकिंग परफॉर्मेंस को और ज़्यादा इंप्रूफ कर देता है वहीं दूसरा है एंजन कील स्विच जो की एक उपर सेगमेंट का फीचर है और आपको फिल सेप करने मदद कर देता है और तीसरा है सालेंट स्टार्ट विथ इसजी मोटर जिससे की बाइक बीना उतना ज़्याद आवाज की स्टार्ट हो जाती है तो आप सबसे जरूरी मुद्दे यानि माइलेज की बात कर लेते हैं तो यहाँ बाइक आपको एपरोक 6265 के एमपिल का मालिस दे देगी तो अब इस बाइक के कुछ डिमेंशन की बात कर लेते हैं तो इस बाइक में आपको 1285 mm का विल बेस 791 mm का सीट हैट 162 mm का ग्राउंड की लियंस 114 kg का कर वेट और 10.5 बीटर की फ्यूल टंग कापसिटी आपको मिल जाती है इस बाइक के साथ तो अब बाताती है इसके प्राइस की तो इस बाइक में आपको दो वेरियंट्स मिलते हैं जिसमें की पहला है जरम वेरियंट जिसका एक सोरूम न्यू दिल्ली का प्राइस है 68,812 और दूसरा है जिसक भेरियंट जिसका एक सोरूम न्यू दिल्ली का प्राइस है 73,512 वह ही इस बाइक के ओन्रोट प्राइस की बात करें तो यहाँ बाइक आपको 81,000 से लेकर 88,000 की बीच में मिल जाएगा तो दोस्तो इस वीडियो में होंडा साइन बेसिस मोडल की रिलेटेट बस इतना ही तो अगर आपके मन में इस बाइक के रिलेटेट कोई बेटाउट रह गया है तो आप हमारे इंस्टाग्राम हैंजल पर आकर हमसे डाइट सवाल पूछ सकते हैं जिसका लिंक निजए डिस्क्रिप्सर ने में में संग किया हुआ है तो दोस्तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई होगी तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल परना हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो फिर मिलेगा किसी नई वीडियो में, किसी नई टॉपिक के साथ तो इसके लिए स्टे टून